शब्दकोश, हकीकत, संतुष्टि। इसका अर्थ मैं आपको एक उदाहरण देकर बताता हूँ। हमें घर पर सभी आवश्यक वस्तुएं होने पर संतुष्टि होती है। अटक जाना। उदाहरण, कुत्ता बिल्ली का भागते हुए पीछा कर रहा था, पर रास्ते में जाली आ जाने पर वह अटक गया और बाहर नहीं निकल पाया। यह होता है अटकना। छाया, चाहत। उदाहरण, मुझे तैराकी करने का बहुत शौक है। मेरी यह चाहत है कि मैं तैराकी करूं। अतीत को भुलाना। सभी को हेलो। आज हम क्या जानेंगे? एक कविता जिसका शीर्षक है Chhaya Mat Chhuna. छाया को क्या हम छू सकते हैं? क्या हम उसे पकड़ सकते हैं? नहीं, छाया को न ही हम छू सकते हैं और न ही पकड़ सकते हैं। यह कविता इसके बारे में है। इस कविता में कवि कहते हैं कि वर्तमान समय में सभी लोगों की जीवन के प्रति कुछ जिम्मेदारियां होती है, जैसे काम की जिम्मेदारी, पढ़ाई की जिम्मेदारी। इसी तरह सबके जीवन में उनकी अपनी जिम्मेदारियां होती है। कवि कहते हैं कि बीती बातों को याद करके उसके लिए दुखी या चिंतित नहीं होना चाहिए। अपने अतीत को भुलाकर वर्तमान समय में सकारात्मक रूप से जीवन जीना चाहिए और उसी पर ध्यान देना चाहिए। अपने अतीत को याद नहीं करना चाहिए। ऐसा क्यों, मैं आपको बताता हूँ। हम अभी सन 2020 में हैं। आज से कई साल पहले जब हम बचपन में पाँच से सात साल के थे तो हम उस वक्त अपने भाई बहन के साथ अपनी मस्ती में खेला करते। उस वक्त जिस तरह हम खेला करते, क्या आज भी हम उसी तरह खेल सकते हैं? नहीं। वो बचपन का समय अलग था और आज का समय अलग है। जीवन में समय हमेशा बदलते रहता है। जैसे लोग अपने ऑफिस में काम करने के लिए जाते हैं, वहाँ अपने सहकर्मियों के साथ उनका मनोरंजन होता है, वह आपस में बातें करते हैं, हंसी मजाक होता है, बाहर पार्टी करने भी जाते हैं और साथ में रहकर आनंद लेते हैं। पर कहीं ना कहीं उन्हें अपने परिवार की कमी खलती है, क्योंकि वह उनसे दूर रहते हैं। अपने परिवार से मिलने के लिए लोग ऑफिस से छुट्टी लेकर घर जाते हैं।
घर पहुंचने पर अपने परिवार वालों को देखकर उन्हें बहुत खुशी होती है, पर कुछ दिन बाद वह उदास हो जाते हैं, उन्हें बोरियत सी होने लगती है। उन्हें अपना ऑफिस याद आने लगता है क्योंकि वहाँ पे सबके साथ मनोरंजन होता था, पार्टी होती थी, इसीलिए वह उसके बारे में ही सोचने लगते हैं, जो नहीं करना चाहिए। वर्तमान समय में वह अपने परिवार के साथ है तो उनसे विचारों का आदान प्रदान करना चाहिए, जिससे उनका मन शांत हो और वह आपस में जुड़े रहें। यदि व्यक्ति बार बार बीती बातों को याद कर उसी के बारे में बात करे तो इससे व्यक्ति स्वयं के अंदर नकारात्मक विचार लाता है। प्रेम। एक स्त्री और पुरुष को एक दूसरे को देखते ही देखते प्रेम हो जाता है और दोनों के दिल आपस में जुड़ जाते हैं। फिर अचानक काम के सिलसिले में उन्हें एक दूसरे से दूर भी जाना पड़ता है, पर दूर होने के बाद भी वह हर वक्त अपने प्रेमी के ख्यालों में ही खोए रहते हैं और उन्हीं की बातें करते हैं। यदि वर्तमान समय में वह अपने परिवार और दोस्तों के साथ है तो उन्हें उनके साथ खूबसूरत पल बिताने चाहिए। पर व्यक्ति वर्तमान समय में ध्यान न देकर अपने बीते हुए दिनों के बारे में ही सोचते हैं। इससे व्यक्ति के अंदर नकारात्मकता बढ़ती है, इसीलिए यह नहीं करना चाहिए। कुछ हद तक बीती बातों को याद करना ठीक है, जैसे हम कोई मस्ती भरे पल को याद करें, परंतु हर वक्त केवल उसी बातों को याद करना उचित नहीं है। हमें जीवन में वर्तमान काल में सकारात्मक रूप से जीना चाहिए, क्योंकि हमारे ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। हमें पढ़ाई में आगे बढ़ना है, कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ना है, इसीलिए वर्तमान समय में ही सकारात्मक विचार रखते हुए कार्य करना बहुत ज़रूरी है।